हेलो नमस्कार, मैं डॉक्टर रजनीश कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में हम बातचीत करेंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र और हिंदी नवजागरण तथा महावीर प्रसाद द्विवेदी और हिंदी नवजागरण के संदर्भ में, जो कि U G C N T A NET के इकाई चार में है। और जब हम हिंदी साहित्य का इतिहास का अध्ययन करते हैं तो पूरे इतिहास में काल विभाजन का जो आधार है ज़्यादातर प्रवृत्ति मूलक आधार है। जितने भी कालखंडों का नाम है वो प्रवृत्तियों के आधार पर है। लेकिन हिंदी साहित्य में दो ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनके की नाम पर कालखंडों का नाम है, जिसमें कि भारतेंदु हरिश्चंद्र और महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम प्रमुखता से लिया जा सकता है। तो आज के लेक्चर में हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि किन वजहों से इन दोनों व्यक्तित्वों के नाम पर विशेष कालखंड प्रचलित हुआ और उसका नामकरण हुआ। तो देखा जाए हिंदी साहित्य में आधुनिक युग का आरंभ भारतेंदु से माना जाता है और उन्होंने समाज में चल रही नवजागरण की प्रक्रिया का न केवल वैचारिक धरातल पर संज्ञान लिया, बल्कि उन मूल्यों को साहित्य से जोड़कर उसे आधुनिक भावबोध से समृद्ध भी किया। तो खास तौर से उन्होंने अपने समाज में चल रही नवजागरण की प्रक्रिया को वैचारिक धरातल पर लाने की कोशिश की और उन मूल्यों को साहित्य से जोड़ा, ठीक है, और उसे आधुनिक भावबोध से जोड़कर देखने की कोशिश किया। इसी वजह से भारतेंदु के नाम से भारतेंदु युग चला और साथ ही में भारतेंदु मंडल एक तरीके से सर्वे सर्वा थे भारतेंदु अपने समय के। उनको ज़्यादा मौका नहीं मिला था, मात्र 35 वर्ष की आयु में जितना भी काम करना चाहिए एक साहित्यकार को उन्होंने कर दिया। नाटक के क्षेत्र में, निबंध के क्षेत्र में, पत्रकारिता के क्षेत्र में, यात्रावृत्त के क्षेत्र में और अन्य गद्य विधाओं के क्षेत्र में उन्होंने अपना पूरा काम किया। यहाँ तक कि भाषा को लेकर भी उनका काफ़ी प्रयास रहा कि निज भाषा उन्नति है, बिन बिन निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं है कोसूल। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि किसकी पंक्ति है, तो इसको भी ध्यान में रखिए। दूसरा पॉइंट है कि भारतेंदु देश की राजनीतिक स्थितियों का बराबर नोटिस लेते रहे, मतलब ध्यान देते रहे। नवजागरण के केंद्र में मनुष्य की स्थापना है उनके रचनाओं के माध्यम से। भारतेंदु ने इसे समझा तथा देश की तत्कालीन परिस्थितियों को परख परख कर उसकी दुर्दशा के बारे में लिखा। जब हम नाटक के बारे में चर्चा कर रहे थे, भारतेंदु के दो नाटकों पर हमने विचार किया है, भारत दुर्दशा और अंधेर नगरी। तो भारत दुर्दशा में उन्होंने लिखा है, एक पंक्ति है जो कि परीक्षाओं में खूब पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है ये, कि रोवा हूँ सब मिल के आवा हूँ भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाई। ठीक है, तो ये जो कोटेशन है इंपॉर्टेंट है, भारत दुर्दशा से लिया गया है और भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। भारतेंदु केवल दुर्दशा देखकर चिंतित नहीं थे, बल्कि उनके कारणों को भी समझ थी उनके पास। यही कारण है कि वे अंग्रेजी शासन की आलोचना भी करते नजर आए हैं। ठीक है, हालांकि कई बार आरोप लगता है कि राजभक्ति और देशभक्ति में द्वंद्व है, भारतेंदु की रचनाओं में, लेकिन कई जगह उन्होंने इसकी आलोचना की है। कोटेशन है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कई बार कि अंग्रेज राज सुख साज सजे सब भारी, पै धन विदेश चल जात यही अति ख्वारी। ध्यान रहे कि भारतीय राष्ट्रवाद के केंद्र में आरंभ में अंग्रेजी शासन की आर्थिक आलोचना ही थी तथा यह राष्ट्रवाद नवजागरण की उपज थी। ठीक है, ये सब जो कुछ हो रहा था नवजागरण के प्रभाव में ही हो रहा था। इससे पहले हमने नवजागरण पर भी विचार कर लिया, फिर भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की पृष्ठभूमि में नवजागरण का क्या प्रभाव रहा है उस पर हमने चर्चा कर, फिर खड़ी बोली, फोर्ट विलियम कॉलेज, इन पर चर्चा कर लिया है। आज उसी के अगली कड़-, कड़ी में हम लगातार अपने टॉपिक्स को क्लियर करते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, तो एक तरीके से आपको धीरे-धीरे सीक्वेंस के रूप में चीज़ें समझ में आ रही होंगी, कमेंट्स कर कर जरूर बताइए। अगला पॉइंट है कि ऐसा नहीं है कि भारतेंदु सारा दोष दूसरों पर डालते हैं, बल्कि वे अपने ही लोगों को दुर्गुणों के कारण फटकारते भी हैं। ठीक है, आ, सुधार करने की कोशिश यही रही है। जैसा कि स्पष्ट है, नवजागरण के केंद्र में धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन रहे। इनका मुख्य सार आडंबरों, कर्मकांडों का विरोध करना तथा स्त्री व निम्न वर्ग के समाज की दुर्दशा में परिवर्तन लाना रहा है। बलिया का के व्याख्यान में उन्होंने विधवा विवाह का समर्थन किया, बाल विवाह का विरोध किया तथा लड़कियों की शिक्षा का समर्थन किया। ये बात उस समय की हो रही है। आप जानते हैं कि भारतेंदु का समय 1850 से 1885 के बीच में रहा है। तो खासतौर से जब वो एक्टिव हुए थे तो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी के आसपास में हुए थे और पचासी तक उन्होंने लगातार काम किया। और जिन जिन समस्याओं को उन्होंने उठाया है वो तो अभी भी समकालीन समस्या के रूप में बरकरार हैं। एक तरीके से कैसे दूरदर्शी रूप में उन्होंने साहित्य और समाज की सेवा की है। तो खासतौर से बलिया का जो व्याख्यान है, जिसको कि उन्होंने ददरी मेला, यहाँ पर एक मेला लगता था, वहाँ पर जाकर इन्होंने स्पीच दिया और उसमें विधवा विवाह, जो कि इससे पहले ही ईश्वरचंद्र विद्यासागर इत्यादि ने नवजागरण के फलस्वरूप इस पर काम करना शुरू कर दिया था, उसके समर्थन में भारतेंदु भी थे। बाल विवाह, विधवा विवाह जो हो रहा था उसका भी वो विरोध कर रहे थे। ठीक है, और बाकी जो लड़कियों की शिक्षा थी उस शिक्षा को लेकर के लड़कियों को शिक्षित होना चाहिए, उस पर भी वो लगातार काम कर रहे थे। ठीक है, तो ये कुछ उनके साहित्य के प्रमुख काम हैं। अगला जो पॉइंट है कि नवजागरण की चेतना में स्वतंत्रता प्रधान थी, इसलिए वे हर प्रकार से के साम्राज्यवाद का विरोध करते रहे हैं, चाहे वह अंग्रेजों का हो या मुसलमानों का हो। देख रहे हैं उस समय तक तीन तरीके की सत्ताएं, सत्ताओं से ये समाज चल रहा था। एक तरफ अंग्रेजों का था, दूसरी तरफ मुसलमानों का, तीसरा जो दो ही बल्कि दो साम्राज्यों का विरोध चल रहा था उस समय। लेकिन वह केवल साम्राज्यवाद का विरोध धर्मों का नहीं है, यहाँ पर धर्म से इसको जोड़कर नहीं देखने की कोशिश, बल्कि मुसलमान वे मुसलमानों की समानता की प्रशंसा करते हैं। तमाम प्रगतिशील बातें उन्होंने अंग्रेजों से भी सीखी है। ठीक है, साम्राज्यवाद का विरोध इसमें मुख्य था।
अगला पॉइंट है कि नवजागरण की पृष्ठभूमि में दो संस्कृतियों का संक्रमण है। अभी जब हम नवजागरण के बारे में चर्चा कर रहे थे तो नवजागरण को लेकर अलग अलग तरीके से जो भी चिंतक हैं, आलोचक हैं, उनका मत रहा है। इसमें एक रामस्वरूप चतुर्वेदी का मानना था कि जो नवजागरण है दो संस्कृतियों की टकराहट की वजह से होता है। तो यहाँ पर भी वाक्य वहीं से लिया गया है कि नवजागरण की पृष्ठभूमि में दो संस्कृतियों का संक्रमण है। भारतीय व यूरोपीय संस्कृति के संक्रमण में यूरोप ने स्वयं को बेहतर बताकर भारतीयों को असभ्य बताया। भारतेंदु ने अपने समय को समझा तथा भारतीयों को हीन भावना से बचाने का प्रयास किया। अंग्रेजों का मानना था कि यहाँ के लोग क्या हैं, असभ्य हैं, उनको न इतिहास लिखने की चेतना है न और भी बाकी जो संस्कृति है उसको उन्होंने कमतर आंका था, जिससे कि यहाँ के लोग हीन भावना से ग्रसित हो रहे थे धीरे धीरे। लेकिन इसी बीच भारतेंदु ने समय को समझा और भारतीयों को हीन भावना से बचाने का प्रयास किया। अपनी भाषा को लेकर प्रेम का भाव इसी की देन है, जिसकी मैं चर्चा कर रहा था। निज भाषा उन्नति है, निज भाषा उन्नति है, उन्नति को समूल बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं है को सूल। ठीक है, तो इस कोटेशन को भी ध्यान में रखना है। साथ ही उन्होंने गद्य की प्रधानता वो उसके लिए खड़ी बोली का प्रयोग जनता के लिए जागरूक करने के लिए करना शुरू किया। और जहाँ हिंदी उर्दू विवाद चल रहा था और राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद और राजा लक्ष्मण के बीच में भी एक तरीके से था कि आम बोलचाल की भाषा होनी चाहिए, आम फॉर्म की भाषा होनी चाहिए या संस्कृतनिष्ठ हिंदी होनी चाहिए, तो उसमें भारतेंदु का जो रोल रहा है उन्होंने बीच की भाषा को अपनाया। ठीक है, भारतेंदु ने कई पत्र पत्रिकाओं का संपादन भी किया, जैसा कि आप जानते हैं कि कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन जिसका बाद में नाम हरिश्चंद्र चंद्रिका हो गया, और फिर बाला बोधनी, इस तरीके से तीन महत्वपूर्ण पत्र पत्रिकाओं का उन्होंने संपादन किया, जिसमें कि तमाम जो ऊपर हमने समस्याओं को गिनाया था कि विधवा पुनर्विवाह और बाल विवाह का विरोध, स्त्रियों की शिक्षा को लेकर भी उन्होंने कई सवाल उठाए और अपने पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया। साथ ही समसामयिक समस्याओं पर नाटक, निबंध आदि लिखे, यहाँ तक कि भक्ति विषयक रचनाओं को में भी देशभक्ति संबंधी आधुनिकता का पुट है। इस प्रकार भारतेंदु हर विधागत माध्यम से नवजागरण की चेतना को संपन्न कर रहे थे, समृद्ध कर रहे थे। भारतेंदु के साहित्य में नवजागरण की चेतना पूर्ण रूप से मिलती है। इसमें उनका अंतर्विरोध भी शामिल है, जैसा कि आ, मैंने बताया था कि राजभक्ति भक्ति और देशभक्ति का कई जगह उन्होंने थोड़ा सा राजभक्ति की भी प्रशंसा की है, तो इससे लेकर कई बार सवाल उठने लगता है भारतेंदु हरिश्चंद्र पर। फिर भी कुल मिला जुला कर कहें तो भारतेंदु आधुनिक हिंदी साहित्य के जन्मदाता माने जाते हैं, उसके प्रवर्तक माने जाते हैं, और उनके नेतृत्व में भारतेंदु मंडल ने उसी तरह से काम किया जैसा कि भारतेंदु अपने साहित्य में समस्याओं को उठा रहे थे और समाज में सुधार करने की कोशिश कर रहे थे और भारत को नवजागरण के तरफ ले जा रहे थे। अब दूसरा व्यक्ति तो यहाँ पर उभर कर आता है जिसका नाम है महावीर प्रसाद द्विवेदी। हिंदी साहित्य में दो नामों में हमेशा कंट्राडिक्शन रहता है, एक महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, दूसरे हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि जो द्विवेदी युग है वो किसके नाम पर पड़ा हुआ है, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आज ध्यान रखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी एमपीडी के नाम पर द्विवेदी युग चला था, ठीक है। अब क्यों चला था? क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसा काम किया होगा जिससे प्रभावित होकर इसको प्रवृत्ति के आधार पर न रखकर व्यक्तित्व के आधार पर रखकर इसका नामकरण किया गया, ठीक है। हालांकि बाद में इसको आलोचकों ने सुधार काल नाम भी दिया है। तो देखते हैं कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जो कि जब टाइमलाइन में आए, द्विवेदी जी सन 1903 से 1920 ईस्वी तक सरस्वती पत्रिका का संपादन किया। इसी के माध्यम से उन्होंने नवजागरण के संबंध में अपने विचारों को आगे बढ़ाया। हिंदी भाषा के व्याकरण को स्थिर रूप देकर द्विवेदी जी ने नवजागरण के भाषिक पक्ष को निखारा। ये इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है, खासतौर से भाषिक पक्ष को और व्याकरण की स्थिति को सुधार करना। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है कि व्याकरण की शुद्धता और भाषा की सफाई के प्रवर्तक द्विवेदी जी थे। गद्य की भाषा पर द्विवेदी जी के इस शुभ प्रभाव का स्मरण जब तक भाषा के लिए शुद्धता आवश्यक समझी जाएगी तब तक बना रहेगा, ठीक है। ये जब आचार्य रामचंद्र शुक्ल के कथन पर हम विचार कर रहे थे तब भी इस कोटेशन की चर्चा किए थे और प्रमुख हिंदी के आलोचकों के कथनों के संदर्भ में भी ये कोटेशन आया हुआ था। ध्यान में रखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का मानना है कि जब तक व्याकरण की शुद्धता, व्याकरण या फिर भाषा की शुद्धता या सुव्यवस्थित भाषा या मानक भाषा की बात होती रहेगी तब तक द्विवेदी जी को याद किया जाता रहेगा और कई बार इसी को आधार बनाकर परीक्षाओं में सवाल भी पूछे जाते रहे हैं। आगे कि द्विवेदी जी वह राष्ट्रभाषा के प्रबल समर्थक थे, ठीक है। और महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में ये कहा जाता है कि जब वो सरस्वती पत्रिका का संपादन कर रहे थे तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने जूही की कली नाम से एक रचना को भेजा था, जिसको उन्होंने उसके कंटेंट को लेकर और भाषा को लेकर देखकर उसको वापस कर दिया था। तो इस तरीके से हिंदी जगत में एक तहलका मच गया कि निराला जैसे महान कवि की रचनाओं को ये महावीर प्रसाद द्विवेदी ने वापस कर दिया, जो कि एक सनसनीखेज उस समय की न्यूज़ थी। आज के शब्दों में अगर कहें तो ब्रेकिंग न्यूज़ था। जिस हिसाब से उन्होंने भाषा और व्याकरण की शुद्धता को जोर दिया, उन्होंने समाज के दृष्टिकोण में भी सुधार लाने का प्रयास किया। इनका एक इम्पॉर्टेंट रोल ये भी था। और महावीर प्रसाद द्विवेदी को अपना गुरु मानते थे मैथिली शरण गुप्त, और उनके निर्देशन में वो कई ऐसे महाकाव्य लिखे जो कि स्त्रियों को केंद्र में रखकर लिखे गए थे, जिसमें कि साकेत हो गया, यशोधरा हो गया, मुख्य आपके महाकाव्य हैं, ठीक है। इसके अलावा और कई लोग हैं जैसे अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, उन्होंने भी प्रिय प्रवास में राधा को केंद्र में रखकर उसको लिखने की कोशिश की। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने उर्मिला विषयक जो भी उपेक्षिता थी, अब तक तो राम के ऊपर ढेर सारे रचना काव्य लिखे जा चुके थे, लेकिन उर्मिला को देखने के लिए एक उन्होंने पुरुष कवि को इस पर लिखने के लिए कहा। तो ये बहुत बड़ी बात है कि स्त्री के मन को जानने के लिए एक पुरुष को उन्होंने सौंपा कि आप साकेत लिखिए और उर्मिला की स्थिति का वर्णन कीजिए। तो परीक्षाओं में कई बार पूछा जाता है, जो उर्मिला पर आधारित है नवम सर्ग, वो कई बार पूछ लिया जाता है कि उर्मिला विरह का वर्णन किस सर्ग में किया गया है, ठीक है। और बाकी साकेत तो आप जानते हैं कि बारह सर्गों में है और कई पाठ्यक्रमों में नवम सर्ग हमेशा लगा रहता है, हर विश्वविद्यालय महाविद्यालय के पाठ्यक्रम में। तो एक तरीके से महावीर प्रसाद द्विवेदी ने दो तीन कामों पर काफ़ी जोर दिया। एक तो समाज में सुधार करने की कोशिश की, खासतौर से जो उपेक्षित स्त्रियां थीं उनको साहित्य के केंद्र में लाने का प्रयास किया, और दूसरा भाषा की शुद्धता पर। अगला पॉइंट है कि जनसाधारण के दृष्टिकोण में रीतिवादी मानसिकता निकालने व आधुनिक दृष्टिकोण स्थापित करने के लिए उन्होंने लोकवादी रचनाकारों भारतेंदु, तुलसी को बिहारी व देव जैसे कलावादी कवियों से श्रेष्ठ माना और वे साहित्य को प्रगतिशील मार्ग पर ले गए। ठीक है, उन्होंने स्त्री शिक्षा का समर्थन किया। वे स्त्री पराधीनता का विरोध करते थे। कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता नामक निबंध इसका प्रमाण है, जिसकी मैं अभी चर्चा कर रहा था, वो उसके लिए पॉइंट्स है। आगे है, द्विवेदी जी ने कुरीतियों का विरोध किया तथा वैज्ञानिक चेतना का प्रचार प्रसार किया। वे आधुनिक नए ज्ञान अनुशासनों के समर्थक थे। संपत्ति शास्त्र की भूमिका में उनका यह दृष्टिकोण दिखा है। संपत्ति शास्त्र ये भी कई बार पूछ लिया जाता है कि किसकी रचना है, किसकी पुस्तक है, तो यह है महावीर प्रसाद द्विवेदी के। वे छुआछूत के विरोधी थे। सन 1914 में निम्न जाति के व्यक्ति हीरा डोम की कविता सरस्वती में उन्होंने प्रकाशित किया, जिसका शीर्षक है अछूत की शिकायत। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि अछूत की शिकायत नाम से कविता किसने लिखा था, सही जवाब है हीरा डोम। और कब हुई, प्रकाशित हुई थी? सन 1914 में और सरस्वती में। आप देख रहे हैं कि जहां एक निराला जैसे कवि की रचना को वापस कर दिया जाता है, वहीं पर एक निम्न जाति के हीरा डोम की कविता अछूत की शिकायत को सन 1914 ईस्वी में महावीर प्रसाद द्विवेदी प्रकाशित कर देते हैं। तो इस समय, उस समय के लिए ये भी एक सनसनीखेज खबर थी। एक संपादक के रूप में देखा जाए, एक संपादक के रूप में उन्होंने ऐसे साहित्यकारों को बड़ी मात्रा में उभारा जिन्होंने समसामयिक स्थितियों को समझते हुए अपने केंद्र भारत व भारत की समस्याओं को समझा तथा नवजागरण के मूल चरित्र राष्ट्रवाद को बढ़ाने में अपनी महती भूमिका निभाई। तो इस तरीके से हमने दो व्यक्तित्वों पर विचार किया, भारतेंदु हरिश्चंद्र और महावीर प्रसाद द्विवेदी के नवजागरण संबंधी अवधारणाओं पर, विचार, विचारों पर कि क्या कारण था कि उनके इस व्यक्तित्व के आधार पर इन दोनों कालखंडों का नाम भारतेंदु युग और द्विवेदी युग पड़ा। तो आप लोग इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से उनके अवदानों को, उनके जो भी साहित्यिक अवदान रहे हैं उनको समझा होगा और नवजागरण से देखकर इसको समझने की कोशिश की होगी। तो आप कमेंट्स कर कर जरूर बताइए कि आज का ये टॉपिक आप सभी को कैसा लगा। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।